इस धरती पर जानवरों की कई ऐसी प्रजातियां हैं जो दिखने में एक जैसी लगती है, लेकिन रियल में इनमें काफी अंतर पाया जाता है। अब जरा कैनिडे फैमिली के इस चतुर मेंबर coyote को ही देख लीजिए। इनके फीचर्स और अपीयरेंस वुल्व्स, डॉग्स, फॉक्सेस और जकाल से काफी मिलते जुलते हैं, मगर आप इनके लुक्स पर बिल्कुल मत जाइए। दरअसल ये इन सब से बिल्कुल अलग होते हैं। कई बार तो लोग जकॉल और coyote को देखकर कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन आज के वीडियो में हम आपको coyote के बारे में कुछ ऐसे फैक्ट्स बताने वाले हैं जिसे जानने के बाद आप भी coyote और उसके इन डिस्टेंट कजिन्स में डिफरेंस कर पाएंगे। तो हो जाइए तैयार और इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। Do you know that coyote एक चालाक और इंटेलिजेंट एनिमल के रूप में जाना जाता है। इतना ही नहीं, ये एक वर्सेटाइल क्रिएचर भी है। मीटिंग के बाद ब्रीडिंग के दौरान भी मेल और फीमेल मिलकर बच्चों की देखभाल करते हैं, जहां फीमेल लगभग साठ दिनों के गेस्टेशन पीरियड के बाद करीब छह पप्स को जन्म देती है। वहीं न्यूबॉर्न पप्स के लिए गुफा बनाने के काम से लेकर पेरेंटिंग तक में मेल coyote साथ देता है। हालांकि जन्म के करीब नौ महीने बाद यंग मेल coyote पेरेंट्स का साथ छोड़कर अपनी दुनिया बसाने निकल पड़ते हैं, जबकि फीमेल यंग coyote अपने पेरेंट्स के साथ ही रहती है, जिससे पैक का साइज बढ़ता जाता है, क्योंकि आखिर जंगल में जिसका झुंड बड़ा होगा इस इलाके में दबदबा भी उसी का बना रहेगा। ये बात coyote समेत हर जानवर पर लागू होती है। यूं तो coyote जंगल में लगभग पाँच से छह साल तक ही जिंदा रह पाते हैं, लेकिन इनका लाइफ स्पैन करीब पंद्रह साल का बताया जाता है। दरअसल कैप्टिविटी में ये और अधिक दिनों तक जिंदा रह सकते हैं। आप में से शायद ही कुछ लोगों को ये पता होगा कि coyote की करीब उन्नीस डिफरेंट सबस्पीशीज होती है, जिनके साइज और कलर में कुछ बेसिक डिफरेंसेस देखे जाते हैं। माउंटेन्स में रहने वाले coyotes के कोट का कलर डार्क होता है। इसी तरह डेजर्ट में पाए जाने वाले coyote का कोट लाइट कलर का होता है। Anatomy and appearance. अगर इनके साइज की बात करें तो नेशनल ज्योग्राफिक की रिपोर्ट्स के मुताबिक ये मीडियम साइज के डॉग्स की तरह होते हैं, यानी कि तीस से सैंतीस इंचेस तक लंबे होते हैं। वहीं टेल की लंबाई सोलह इंचेस तक होती है। इनके वजन की बात करें तो ये नौ से तेईस किलो तक हो सकता है। तीखी नाक, दुबला शरीर, पीली आंखें, बुशी टेल्स और थिक फर इन्हें बेहद अमेजिंग लुक देते हैं। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि आकार के मामले में coyotes वुल्फ से छोटे होते हैं। San Diego Natural History Museum के मुताबिक coyote के फर टैन, ग्रे, व्हाइट और ब्राउन कलर के हो सकते हैं, लेकिन इनका कलर इस बात पर डिपेंड करता है कि ये कहाँ रहते हैं, यानी इस मामले में इनका हैबिटेट्स काफी मायने रखते हैं। Where are they found? Basically coyotes को नॉर्थ अमेरिकन स्पीशीज माना जाता है, क्योंकि इन्हें नॉर्थ अमेरिका के कई हिस्सों में आसानी से देखा जा सकता है। यूनाइटेड स्टेट्स, कनाडा और सेंट्रल अमेरिका के प्लेन्स, माउंटेन्स और डेजर्ट्स इनका पसंदीदा हैबिटेट है, यानी कि पोलर रीजन्स को छोड़कर इनकी कॉलोनी पूरे कॉन्टिनेंट में दिखाई देती है।
ये नॉर्थ अमेरिका के रिहायशी इलाकों में भी देखे जाते हैं। आई U C N की रिपोर्ट्स की माने तो ये अब साउथ की ओर मूव करते हुए भी देखे जाते हैं। बताया जाता है कि पहले coyote की स्पीशीज मेनली सेंट्रल और वेस्टर्न नॉर्थ अमेरिका के प्रेरीज और डेजर्ट्स में ही होती थी, लेकिन एटीन्थ सेंचुरी के बाद इनकी हैबिटेट्स में बदलाव शुरू हो गया। धीरे धीरे ये सिटीज की तरफ बढ़ना शुरू हो गए, क्योंकि जंगल में वुल्व्स और कूगर से इन्हें खतरा रहता है, जो कि इनके नेचुरल प्रेडेटर्स माने जाते हैं। Know about food habit. जंगली जानवरों के लिए सोर्स ऑफ फूड और फूड अवेलेबिलिटी काफी मायने रखती है। अक्सर ऐसा देखा जाता है कि जिन इलाकों में फूड अवेलेबल नहीं होता, जानवर वहां से पलायन कर जाते हैं। लेकिन इस मामले में coyote काफी सुलझा हुआ एनिमल माना जा सकता है, क्योंकि खाने पीने के मामले में ये ज्यादा नखरे नहीं दिखाते। मतलब कि इनके हाथों में जो कुछ भी लगता है ये उसे अपना भोजन बना लेते हैं। जनरली ये स्मॉल प्रे का शिकार करते हैं। इस लिस्ट में रोडेंट्स, रैबिट्स और स्क्विरल्स शामिल है। इसके अलावा इंसेक्ट्स और फ्रूट्स भी इनके डाइट प्लान का हिस्सा है। कुल मिलाकर कहा जाए तो इस हैबिटेट में इन्हें जो भी मिलता है ये उसे अपना भोजन बनाने में नहीं हिचकते, जो कि इनके सर्वाइवल का सबसे बड़ा राज है। लेकिन एक बात इंपॉर्टेंट है कि कई बार डियर का शिकार करने के लिए ये ग्रुप में मिलकर हमला करते हैं। इस अपॉर्चुनिस्ट एनिमल्स के बारे में ऐसा कहा जाता है कि ये अर्बन एरियाज में पेट फूड और गार्बेज फूड को खाकर भी अपना गुजारा कर लेते हैं। What is dangerous for coyote? Cougar, wolves, grizzly bears और ब्लैक बेयर्स जैसे बड़े एनिमल से coyote को खतरा रहता है। ये कुछ ऐसे जानवरों के नाम हैं जो coyote का शिकार कर सकते हैं। इतना ही नहीं, गोल्डन ईगल जैसा शिकारी पक्षी भी coyote के बच्चों को अक्सर उठा ले जाता है। बात यही खत्म नहीं होती, कई बार इंसान भी इनके लिए खतरा बन जाते हैं, जिसका कारण है इन coyotes का thick fur. Is this dangerous for humans? Coyote और ह्यूमंस का कनेक्शन थोड़ा पेचीदा है। जनरली तो ये ह्यूमंस कांटेक्ट को अवॉइड करते हैं, लेकिन कुछ इलाकों में ये इंसानों पर हमला करते भी देखे गए हैं। चौंकाने वाली बात यह है कि कुछ coyotes फूड के लिए ह्यूमंस के कांटेक्ट में भी आने लगे हैं। खासकर ये तस्वीर अर्बन एरियाज में देखने को मिलती है। यानी कि चालाक और मौका परस्त इस जानवर ने भोजन के लिए इंसानों से दोस्ती करनी शुरू कर दी है। लेकिन बावजूद इसके coyote और ह्यूमंस कॉन्फ्लिक्ट के कई एग्जाम्पल्स देखे जाते हैं। एक जर्नल में पब्लिश्ड रिपोर्ट्स के मुताबिक नाइनटीन सेवेंटी सेवन से दो हज़ार पंद्रह तक में coyote के द्वारा लगभग तीन सौ पचास से अधिक हमलों को रिकॉर्ड किया गया है। हालांकि गौर करने वाली बात यह है कि ये हमले अर्बन और सबर्बन एरियाज में देखे गए हैं। अब सवाल उठता है कि coyote के हमले से बचने के लिए क्या करना चाहिए। रिपोर्ट्स में सामने आया है कि हमले के ज्यादातर मामले फीडिंग के दौरान के हैं, यानी जिस वक्त coyote को खाना खिलाया जा रहा था ये हमले तब किए गए हैं। जानकारों का ऐसा मानना है कि coyote को नजदीक से खाना खिलाने की प्रैक्टिस को चेंज करना होगा, यानी कि जितना हो सके इनसे दूरी बनाए रखने में ही भलाई है। साथ ही अपने पेट्स और यार्ड को सेफ रखने पर ध्यान देना जरूरी है।
Amazing hunting skills. शिकार के वक्त coyote अपनी इंटेलिजेंस का पूरा इस्तेमाल करते हैं। वैसे तो ये अकेले शिकार पर निकलते हैं, लेकिन जब डियर का शिकार करना हो तो ये अपने पैक का सहारा लेते हैं। तेज दौड़ने के मामले में डियर का मुकाबला काफी कम जानवर ही कर पाते हैं, लेकिन डियर की इस एबिलिटी का तोड़ निकालने के लिए coyote अपनी स्ट्रैटेजी पर काम करता है। Coyote का झुंड तब तक डियर का पीछा करता है जब तक वो थक ना जाए। वो मिलकर डियर को ऐसी जगह पर ले जाते हैं जहां उनका दूसरा मेंबर छिपकर शिकार का इंतजार कर रहा होता है। वाकई में coyote का शिकार करने का ये तरीका बेहद अनोखा है। इसके अलावा ये एक नॉक्टर्नल एनिमल है जो दिन के बजाय रात को शिकार करना पसंद करता है। Dangerous attack of coyote. उम्मीद है कि इस वीडियो में अब तक आप coyote के बारे में काफी कुछ जान चुके हैं। तो चलिए आपको इसके कुछ ऐसे वीडियोस दिखाते हैं जिसमें ये किसी इंसान या जानवर पर हमला करते देखे गए हैं। Coyote attacks on dog. यूं तो ये जानवर बड़े ही शांत से बैठा हुआ है, लेकिन आप इसकी मासूमियत पर मत जाइए क्योंकि इसका हमला बेहद खतरनाक होता है। अपने हमलावर नेचर की वजह से लोग इस जानवर से दूर ही रहना चाहते हैं, लेकिन आज इसके पास एक पेट डॉग खुद ही चल कर आया है। आप वीडियो में साफ तौर से देख सकते हैं कि coyote काफी गुस्से में है क्योंकि इसे अपने इलाके में घुसपैठ पसंद नहीं, लेकिन डॉग है कि इसके करीब ही आता जा रहा है। आखिरकार coyote अपने गुस्से पर कंट्रोल ना कर सका और डॉग इसके हमले का शिकार हो गया। लेकिन शुक्र है कि डॉग और coyote के बीच ये फाइट ज्यादा खतरनाक नहीं हुई और coyote ने अपना रास्ता बदलने का फैसला ले लिया। Coyote attack on pets. ये घटना सी सी टी वी कैमरे में रिकॉर्ड हो गई, वरना इस पर तो कोई विश्वास भी नहीं करता। दरअसल एक घर के गार्डन में मौजूद पेट पर अचानक से coyote ने हमला कर दिया और देखते ही देखते उसे अपने जबड़े में दबाकर ले गया। इस वीडियो को देखने के बाद आपको इस बात का अंदाजा हो गया होगा कि क्यों coyote से सावधान रहने की सलाह दी जाती है, क्योंकि इसी तरह की और भी कई घटनाएं सामने आ चुकी है जब coyote ने रिहायशी इलाके में ऐसी वारदातों को अंजाम दिया है। हालांकि बाद में पेट की जान बच गई, लेकिन ये खतरनाक भी हो सकता था। Coyote attacks on a baby girl. अब जरा इस वीडियो पर नजर डालिए जिसमें coyote ने पार्क में खेल रही एक बच्ची पर अचानक से हमला कर दिया। coyote की एक खासियत है कि पलक झपकते ही ये अपने शिकार के पास पहुंच जाते हैं। लोग जब तक कुछ सोच सके तब तक ये आपके सामने खड़ा हो जाता है। इस बच्ची के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। हालांकि खुशकिस्मती से ये गर्ल coyote के हमले से बच गई। हालांकि coyote ने इस गर्ल पर काफी नजदीक से हमला किया, फिर भी नाकाम रहा। Coyote attacks on a man. ये जानवर कितना निडर और हमलावर होता है आप इस वीडियो में देखकर समझ सकते हैं। यहाँ coyote एक शख्स के पीछे हाथ धोकर पड़ गया है। बार बार डराने या चिल्लाने के बावजूद उस पर इसका कोई असर नहीं पड़ रहा है, क्योंकि ये जानवर काफी जिद्दी किस्म के होते हैं। हर बार coyote शख्स पर हमला कर रहा है। कई बार तो coyote ने इसके शूज को भी काटने की कोशिश की। एक्सपर्ट्स बताते हैं कि coyote के हमले से बचने के लिए coyote को डराना जरूरी होता है, लेकिन ये जानवर इतना ढीठ है कि इस पर किसी बात का फर्क ही नहीं पड़ता।
उम्मीद है आपको coyote के बारे में काफी कुछ जानकारी मिल गई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कर दें। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि सभी नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंच सके। फिलहाल के लिए इतना ही। आप wild gravity देखते रहिए और शेयर करते रहिए।